हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि पशु बैठ गया है, खड़ा नहीं हो पा रहा है, तो उस स्थिति में आपको ये एक इंजेक्शन भूल कर भी न लगाएं, वरना हो सकता है भारी नुकसान। यदि पशु बैठ जाता है, खड़ा नहीं हो पाता है, आपने देखा कि कई बार पशु, चाहे पशु यदि आपका Pregnant है, यदि Pregnant पशु है, यदि उस स्थिति में यदि पशु बैठ गया है तो उस इंजेक्शन को भूल कर भी उपयोग न करें। और किस तरह की दिक्कतें हैं तो उस स्थिति में आप उस इंजेक्शन का उपयोग नहीं करना चाहिए। कौन सा इंजेक्शन आता है, क्या इसको इंजेक्शन को नहीं लगाना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर शॉर्ट में बताया गया है। चैनल पर नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके पशु से संबंधित किसी भी तरह की कोई दिक्कत देखने को मिले। तो इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर करें, लाइक करें। आपके लाइक करेंगे मैं ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा, आपके लिए अच्छी वीडियो लेकर के आऊँगा। देखो, यदि आपका पशु Pregnant है, बैठ गया है, तो आप उस इंजेक्शन का भूल कर भी उपयोग न करें, बहुत ज़्यादा दिक्कतें पैदा कर सकता है। वैसे भी यदि आपके पशु में न्यूरो से संबंधित कोई बीमारी है, यानी जिस प्रकार से डाउनर्स काउ सिंड्रोम है, पैरालिसिस है, या अदर कोई इस तरह की दिक्कतें हैं, या पेट से संबंधित कोई इस तरह की दिक्कतें हैं, इंडाइजेशन से संबंधित या क्रोनिक इलनेस, यानी कई दिनों से यदि आपका पशु भूखा है, खाना पीना नहीं खा रहा है या बीमार है, तो भी आप उस इंजेक्शन का उपयोग भूल कर भी नहीं करना चाहिए। कहने का मतलब ये क्रोनिक इलनेस, कई दिनों से बीमार है या कई दिनों से यदि आपका पशु भूखा है, खाना पीना नहीं कर रहा है, तो आप इस इंजेक्शन का भूल कर न करें। यदि आपका पशु Pregnant है, बैठ गया है, तो आप इस इंजेक्शन का उपयोग न करें। यदि पशु ब्याने के बाद में है, किसी भी स्थिति में यदि पशु बैठ जाते हैं, खड़े नहीं हो पाते हैं, न्यूरो संबंधी बीमारी है, तो इस इंजेक्शन का उपयोग भूल कर भी नहीं करना चाहिए। कौन सा इंजेक्शन है? वह है एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, gram positive and gram negative पर काम करती है, बहुत अच्छी एंटीबायोटिक है, लेकिन इस तरह के केस में भूल कर न उपयोग करें। तो ये वीडियो जो नए वेटरनरी हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छी है और कई बार जो पशुपालक हैं वह भी इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो वह एंटीबायोटिक आती है एनरोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक, यानी एनरोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक ब्रांड कोई सा भी हो, साल्ट एनरोफ्लोक्सासिन होना चाहिए। यानी एनरोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक इंजेक्शन का उपयोग आप भूल कर भी इस तरह के केस में बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान में रखना है, अन्यथा आपके पशु में बहुत ही ज़्यादा नुकसान ये इंजेक्शन पशुओं में कर सकता है। अब आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कौन सा है एनरोफ्लोक्सासिन, यानी एनरोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक इंजेक्शन इस तरह के केस में जो मैंने बताया, जितने भी जो सिम्टम्स बताए या नर्वाइकल डिजीज़, पैरालिसिस या अदर कोई दिक्कतें यदि आपके पशु में हो गई हैं, कई दिनों से बीमार है, खाना पीना नहीं कर रहा है, जुगाली नहीं कर रहा है, इंडाइजेशन की दिक्कतें हैं, तो वहाँ पर आप इस इंजेक्शन का उपयोग भूल कर भी ना कराएं, अन्यथा फायदे की बजाय आपके पशु में नुकसान उठाना ही उठाना पड़ेगा।
तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक हैं, वेटरनेरियन हैं, उनके साथ शेयर करें, क्योंकि आपको पता है कि चैनल पर इसी तरह की शॉर्ट में बहुत ही नॉलेज भरी वीडियो लाई जाती है ताकि पशुपालक है या वेटरनेरियन है उन्हें प्रॉपर नॉलेज मिले। तो वीडियो को शेयर जरूर कर दें उनके साथ। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।